Hello friends, welcome on my YouTube channel microbiology by Santosh Napte. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक अच्छा रिज्यूम कैसे बनाते हैं, ये एक रेफरेंस रिज्यूम में लेके आपको बताने वाला हूँ। इस तरह का आपका भी रिज्यूम आप बना सकते हो और क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का रिज्यूम मैंने देखा है, कई जगह पे या फिर कुछ स्टूडेंट्स का रिज्यूम एकदम सिंपल सा है और कुछ स्टूडेंट्स ने वहाँ पे अच्छा रिज्यूम बनाने की कोशिश की है, लेकिन उनमें भी कुछ सजेशंस वहाँ पे रहते हैं। और दूसरी बात ये है कि आपका जो रिज्यूम है ये कम से कम एक पेज का होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा दो पेज का। अगर आपका रिज्यूम दो पेज का है तो उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, जो आपकी जॉब के लिए इम्पोर्टेंट है, आपके इंटरव्यू कॉल के लिए इम्पोर्टेंट है, वो सब इन्फॉर्मेशन आपके रिज्यूम के पहले पेज पे आनी चाहिए। तो इस अकॉर्डिंगली अगर आप आपका रिज्यूम बनाए तो डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ आपके इंटरव्यू के लिए वहाँ पे फ़ायदा बेनिफिट्स हो जाएंगे। तो ये एक सैम्पल रिज्यूम मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। इसके अकॉर्डिंगली आप आपका रिज्यूम वहाँ पे प्रिपेयर कीजिए। और ये रिज्यूम का पहला पेज है और जो दूसरा पेज जिसमें करियर ऑब्जेक्टिव्स, ये बेसिक इन्फॉर्मेशन या फिर कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पे लिए है। उसके बाद रिज्यूम के एक साइड में करियर ऑब्जेक्टिव, एजुकेशन समरी, उसमें जो भी आपका एजुकेशन है वो पूरा डिटेल यहाँ पे डाला है। उसके बाद अगर कुछ पब्लिकेशंस हैं, लैंग्वेजेस जो आपको आती है वो यहाँ पे एक साइड में डाला है और दूसरे साइड्स पे जो आपके टेक्निकल स्किल्स हैं वो यहाँ पे पुटअप किए हैं। उसके बाद डेजर्टेशन एमएससी का जो है, जो टॉपिक था डेजर्टेशन का, वो यहाँ पे डाला है और एरियाज ऑफ इंटरेस्ट। तो ये सब चीज़ें आपके अकॉर्डिंगली यहाँ पे चेंज हो सकती है, चाहे वो टेक्निकल स्किल्स हो, चाहे वो डेजर्टेशन हो, चाहे आपके पब्लिकेशंस हो, चाहे आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट हो, ये सब आपके आपके अकॉर्डिंगली वहाँ पे चेंज हो सकता है। और सेकंड पेज पर जो यहाँ पे लिया है वो लिया है इंटर्नशिप, उसके बाद इधर सेकंड साइड पे certifications, workshops attended, then achievements, accomplishments और बाद में लास्ट में डिक्लेरेशन है, प्लेस और सिग्नेचर। तो सिग्नेचर आप यहाँ पे आपका डिजिटली पुटअप कर सकते हैं। तो ये अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि सिग्नेचर आपके रिज्यूम पे कैसे पुटअप करना है। So that is also important. Channel अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि जो अपकमिंग वीडियोस है उसके नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। और अभी So the name of students is here, that is Mangayar Rasi. This is contact details here. Then बाद में यहाँ पे लिया है करियर ऑब्जेक्टिव। तो ये करियर ऑब्जेक्टिव है वो स्टूडेंट्स का, आपका भी कुछ अलग हो सकता है। यहाँ पे हर एक चीज़ यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन उसने पुटअप की है, ये इंफॉर्मेशन एज पर स्टूडेंट वहाँ पे चेंज हो सकती है। और यहाँ पे लिए एजुकेशन समरी, आपका जो भी एजुकेशन है वहाँ पे आपको डालना चाहिए। Master of science in microbiology, then percentage और college name, university name, whatever that, वो आपको यहाँ पे पुटअप करना है। बैचलर ऑफ साइंस microbiology, फिर से आपके कॉलेज का नाम, आपका परसेंटेज जो भी है, और अगर कुछ डिप्लोमा आपने एडिशनल डिप्लोमा या कोर्सेज किए हैं तो वो भी यहाँ पे ऐड करने हैं। उसके बाद यहाँ पे डाला है पब्लिकेशंस। तो एक सजेशन मैं यहाँ पे आपको और इस स्टूडेंट को मंगायर करासी को देने वाला हूँ यहाँ पे, जो कि अगर यहाँ पे पब्लिकेशंस की जगह आप जो सेकंड पेज पे यहाँ पे जो इंटर्नशिप ली है वो इंटर्नशिप आप यहाँ पे डाल सकते हैं, क्योंकि आपके जॉब के इम्पोर्टेंस जो है वो इंटर्नशिप है और बाद में पब्लिकेशंस आप सेकंड पेज पे ले सकते हो। तो ये एक इसी तरह से आपको चेंज करना है आपके अकॉर्डिंगली। जो इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो फर्स्ट पेज पे लेनी है। उसके बाद यहाँ पे है लैंग्वेजेस, आपको जो भी लैंग्वेजेस आती है वो लैंग्वेजेस आपको लेना है। ये होगी एक साइड इस रिज्यूम की। सेकंड साइड पे जो लिया है फर्स्ट पेज पे वो आपकी टेक्निकल स्किल्स है यहाँ पे। See these are the technical skills. तो ये जो भी टेक्निकल स्किल्स है ये आपके अकॉर्डिंगली यहाँ पे चेंज हो सकते हैं। तो इस तरह से इसे चेंज कीजिए आपके अकॉर्डिंगली, लेकिन वो फर्स्ट पेज पे आने चाहिए। उसके बाद आपका जो डेजर्टेशन था एमएससी का वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो, और जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट वो आप फर्स्ट पेज पे ले सकते हो। उसके बाद सेकंड पेज पे जो इंफॉर्मेशन है वो आपके इंटर्नशिप को, अभी यहाँ पे आप पब्लिकेशंस ले सकते हैं कुछ होंगे तो, लेकिन इंटर्नशिप जो है ये फर्स्ट पेज पे आने चाहिए, क्योंकि उसमें कुछ आपके जो हैंड्स ऑन ट्रेनिंग्स है या फिर आपने जो कुछ कंपनी में इंटर्नशिप ले तो वो आपका एक्सपीरियंस का ही एक पार्ट हो सकता है या फिर इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो इसीलिए ये इंटर्नशिप्स जो है ये आपके फर्स्ट पेज पे आने चाहिए। Then यहाँ पे सर्टिफिकेशंस, then उसके बाद जो भी वर्कशॉप्स, कॉन्फ्रेंस, सेमिनार आपने अटेंड किए हैं, वेबिनार्स, अभी जो पेंडेमिक चल रहा है उसमें कुछ वेबिनार्स अटेंड किए हैं तो वो वेबिनार्स आप यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद आपके कुछ अचीवमेंट्स है, अकॉम्प्लिशमेंट्स है, तो वो भी आप सेकंड पेज पे डाल सकते हो। और लास्ट में आपका जो डिक्लेरेशन है वो भी वहाँ पे होना चाहिए, और प्लेस एंड then आपकी सिग्नेचर यहाँ पे, तो आप ये सिग्नेचर यहाँ पे डाल सकते हो। और दूसरी एक बात आप सभी को ध्यान में रखना है कि अगर आपके कुछ रेफरेंसेस है, चाहे वो कंपनी से हो, इंडस्ट्री से हो, चाहे कोई रिसर्च इंस्टीट्यूट से हो, या फिर आपके टीचर्स, उनका नाम उनको सभी को पूछ के आप एक दो तीन रेफरेंसेस यहाँ पे आपने डालनी चाहिए। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है आपके रिज्यूम का, रेफरेंसेस भी उसमें होने चाहिए। और जैसे मैंने यहाँ पे सुझाव दिया आपको कि आपकी जो यहाँ पे पब्लिकेशन जो है, ये पब्लिकेशंस आप सेकंड पेज पे ले सकते हो और उस पर सेकंड पेज में जो इंटर्नशिप आपने पुटअप की है वो इंटर्नशिप यहाँ पे आप फ़र्स्ट पेज पे ला सकते हो। तो क्योंकि जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके जॉब के लिए, वो जो रिक्रूटर्स है, जो हायरिंग मैनेजर है, उनको मतलब पहले ही पेज पे वहाँ पे दिख जाएगी, क्योंकि वही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जॉब के लिए। तो इस तरह से आप ये आपका रिज्यूम वहाँ पे प्रिपेयर कर सकते हो। और ये दो तीन चीज़ें आप भूलो मत कि उसमें कुछ रेफरेंसेस आपको ऐड करना है, चाहे वो आपके टीचर्स हो, चाहे वो आपके इंडस्ट्रीज में कोई पहचान के हो सकते हो, या फिर कोई रिसर्च इंस्टीट्यूट से, तो उनके रेफरेंसेस आप वहाँ पे डाल डालिए। और डालने से, उनके नाम डालने से पहले, उनके कॉन्टैक्ट नंबर डालने से पहले उन सभी की वहाँ पे परमिशन ले लीजिए। ओके, तो इसका अकॉर्डिंगली आप आपका रिज्यूम अभी तैयार कीजिए, जो एडवांटेजेस रहेगा। और अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जो अगले वीडियोस अपलोड मैं यहाँ पे करने वाला हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको वहाँ पे मिल जाएगा। Thank you.